Uttar Pradesh में रमजान की छुट्टी के बाद खुल रहे सभी मदरसों में अब राष्ट्रगान गाया जाएगा। इसके लिए आदेश जारी हो गए हैं। ये आदेश मान्यता प्राप्त, अनुदानित और गैर अनुदानित सभी मदरसों में लागू होंगे। बता दें कि सभी अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारियों को पत्र जारी कर कहा गया है कि राज्य के मान्यता प्राप्त और अनुदानित मदरसों में शैक्षिक सत्र शुरू होते ही अनिवार्य रूप से राष्ट्रगान करवाया जाए। वहीं रमजान की छुट्टियों के बाद मदरसे खुल गए हैं तो वहीं 14 मई से मदरसा बोर्ड में परीक्षाएं भी हैं। अब मदरसों में दीनी दुआ के साथ मदरसों में राष्ट्रगान लगातार कराया जाएगा। हालांकि इस फैसले का सभी मदरसों में स्वागत किया गया है। इस बड़े फैसले को लेकर सहारनपुर में मुस्लिम धर्मगुरुओं ने भी अपनी राय रखी है। इस बारे में मुफ्ती असद काजमी और जमीयत दवातुल मुस्लिमीन के संरक्षक और आलिम दीन इमाम मौलाना कारी इसहाक गौरा ने कहा कि मदरसों में राष्ट्रगान को लेकर सरकार की तरफ से जो आदेश आया है, इसकी कोई आवश्यकता ही नहीं थी। बड़े मदरसों में 15 अगस्त और 26 जनवरी को राष्ट्रगान गाया जाता है। सभी को मालूम है कि इस मौके पर राष्ट्रगान को अहमियत दी जाती है। अचानक से मदरसों के लिए इस तरह का फरमान आना, इसको बहुत आंखें खोलकर देखना मेरी समझ में कोई आवश्यकता नहीं है। ये मुल्क सबका है, सभी लोग इस मुल्क के हिस्सेदार हैं और इस मुल्क की वफादारी सबकी जिम्मेदारी है। हम हिंदुस्तानियों के लिए राष्ट्रगान को लेकर किसी तरह का किसी से कोई विवाद नहीं है और ना ही होना चाहिए।
के मदरसों के अंदर जब भी झंडा फहराया जाता था, 26 जनवरी हो या 15 अगस्त हो, उस मौके पर भी जो है राष्ट्रगान जो है पढ़ा जाता था, गाया जाता था। अब सरकार ने कहा है कि रोजाना गाया जाए, तो मैं समझता हूं कि हम उस वक्त भी जो है जब झंडा रोपण करते थे और झंडा फहराते थे, पढ़ते थे, तो इस वक्त भी पढ़ लेंगे, जो कोई मसला नहीं।
देखिए, मदरसा बोर्ड के लिए आ, सरकार की तरफ से जो एक आदेश आया है राष्ट्रगान के लिए, मैं इस पे यही कह सकता हूं कि इसमें हमें आंखें खोलकर हैरत से देखने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बड़े मदरसे हों या छोटे मदरसे, राष्ट्रगान गाते आए हैं। पंद्रह अगस्त के प्रोग्राम हों, छब्बीस जनवरी के प्रोग्राम हों या दीगर और भी ऐसे कोई प्रोग्राम हों जो सालाना होते हैं, उसमें राष्ट्रगान गाते आए हैं। तो अब सरकार की तरफ से ऐन ऐसे वक्त पर आदेश आना और इसको बहुत आंखें खोलकर हैरत से देखना, मैं समझता हूँ इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। और हम लोग पहले भी राष्ट्रगान गाते आए हैं, अभी भी गाएंगे, इसमें क्या दिक्कत की बात है। और मुझे लगता है कि इस पे किसी को विवाद है भी नहीं और ना होना चाहिए। मुल्क से वफादारी हर एक हिंदुस्तानी की होनी चाहिए और ये सबकी जिम्मेदारी है।
वहीं जहां मदरसों में इस फैसले का स्वागत किया गया है, तो वहीं राजनीतिक गलियारों में भी इस मुद्दे पर राजनीति भी हो रही है। यूपी के मदरसे में दुआ के साथ साथ अब राष्ट्रगान भी अनिवार्य किए जाने पर एआईएमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष asaduddin owaisi ने कहा है कि हमें बीजेपी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से देशभक्ति का प्रमाण पत्र नहीं चाहिए। जब स्वतंत्रता संग्राम लड़ा जा रहा था, इसमें संघ परिवार ने भाग नहीं लिया था, जबकि मदरसे अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए थे। हमें किसी से भी प्रमाण पत्र नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि मदरसों में देशभक्ति का पाठ पढ़ाया जाता है, लोग उन पर संदेह की नज़रों से देखते हैं, इसलिए इस तरह के आदेश जारी किए जा रहे हैं। राजनेता हैं तो राजनीति तो करेंगे ही। अब देखना होगा कि क्या कोई Madarsa के मौलाना इन पर कोई सवाल उठाते हैं, क्योंकि अभी तक किसी मदरसे से इस फरमान का विरोध नहीं किया गया है। Punjab Kesari टीवी के लिए सहारनपुर से राजकुमार पुंडीर की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।